दोस्तों, komaki कंपनी ने लॉन्च कर दी है अपनी न्यू इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल जिसकी कीमत है सिर्फ 95,000। सो गाइस, komaki की तरफ से ये फोर्थ इलेक्ट्रिक व्हीकल है और 2021 में इससे पहले तीन इलेक्ट्रिक टू व्हीलर को लॉन्च कर चुके हैं। अब ये जो बाइक लॉन्च करी है इसका नाम है komaki mx3 और इसकी एक्स शोरूम प्राइस है 95,000। इस बाइक में आपको 85 किलोमीटर से 100 किलोमीटर के बीच रेंज मिल जाएगी इन सिंगल चार्ज, और इस बाइक को चार्ज करने में सिर्फ आपकी डेढ़ यूनिट खर्च होगी। इस बाइक की और डिटेल्स देखें तो रिमूवेबल बैटरी का यहाँ पे यूज़ किया गया है। ऑफकोर्स लिथियम आयन बैटरी है ये। इसमें रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है, डुअल डिस्क है, पार्किंग और रिवर्स असिस्ट भी है, यानी कि ये बाइक पीछे की ओर भी चल सकती है। इनबिल्ट ब्लूटूथ स्पीकर दिया गया है और इसमें हमें तीन स्पीड मोड देखने को मिलते हैं। फुल कलर एलईडी डिस्प्ले है, इसी के साथ 17 इंच के एलॉय व्हील मिलते हैं। इसमें हेडलैम्प जो यूज़ किए गए हैं वो हेलोजन है, एलईडी नहीं है। अब अच्छी बात यहाँ पे ये देखने को मिली कि एक फुल साइज मोटरसाइकिल है। इससे पहले इन्होंने komaki m5 को लॉन्च किया था, जो कि नॉर्मल बाइकों से थोड़ी अलग दिखती है। ये एक आप नॉर्मल बाइक कह सकते हो, जैसे आपको आप टीवीएस की बाइक देख लो, कोई प्लाटिना देख लो, स्प्लेंडर देख लो, उस तरह से बाइक दिख रही है। और इसकी जो सीट है वो भी काफ़ी लॉन्ग है। इसका जो आप इंजन देख रहे हो ना, उसी के अंदर बैटरी का यूज़ किया गया है। और दिखने में किसी भी एंगल से इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल नहीं दिख रही है, क्योंकि इसे एक कन्वेंशनल मोटरसाइकिल की तरह रखा गया है। जो भी इसके लुक्स हैं, आगे पीछे डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं, इंजन की एक फॉर्म दी गई है जिसके अंदर बैटरी का यूज़ किया गया है। अगर हम यहाँ पे देखें तो कलर तीन मिल जाते हैं, गार्नेट रेड, जेट ब्लैक और डीप ब्लू। इसके अलावा यहाँ पे अभी बैटरी साइज़ और जो इसकी मोटर है उसको लेके थोड़ी अभी क्लैरिटी नहीं आई है, बट माना जा रहा है इसकी स्पीड 70 से 80 किलोमीटर के आसपास होगी और उसके लिए अराउंड 3 किलोवाट की मोटर का यूज़ किया जाएगा। komaki ने इससे पहले लॉन्च हुए जो इनके एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट हैं उनके ऊपर भी इन्होंने अभी मोटर को लेके कोई ज़्यादा चीज़ें रिवील नहीं की हैं और ऐसा ही वारंटी के साथ है, वारंटी को लेके भी यहाँ पे अभी कोई क्लैरिटी नहीं है। लॉकडाउन के बाद और पेट्रोल की कीमत बढ़ने के बाद लोगों का काफ़ी झुकाव हो चुका है इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ। हीरो की जो सेल है वो भी काफ़ी बढ़ चुकी है और भी इलेक्ट्रिक व्हीकल सेलर है उनकी भी सेल में काफ़ी उछाल आया है। तो komaki भी इस चीज़ का फ़ायदा उठाना चाह रहा है और फटाफट अपने प्रोडक्ट्स को लॉन्च कर रहा है। और 2021 में इनकी तरफ से ये चौथा प्रोडक्ट है ये। अच्छी बात हमें इनके प्रोडक्ट्स की ये लग रही है कि इनके जो प्रोडक्ट्स हैं ना वो एक लाख के अंदर आ रहे हैं, जो आम आदमी के लिए लेना थोड़ा आसान होगा। फिर भी अगर हम देखें तो महंगा है, बट हाँ और इलेक्ट्रिक व्हीकल के मुकाबले ये थोड़ा सस्ता है। एक लाख के अंदर कोई मिडिल मैन इसे लेने की एक बार को सोच सकता है। एक लाख से ऊपर तो बंदे की हवा वैसे ही ख़राब हो जाती है। तो इनकी तरफ से जो भी अभी टू व्हीलर्स आए हैं वो एक लाख के अंदर हैं। सो गाइज, आपको ये कैसी लगी मोटरसाइकिल, अपने रिव्यू मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं, मैं उन्हें पढ़ के रिप्लाई करूंगा। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए थैंक यू। मिलते हैं गाइज अपनी नेक्स्ट वीडियो में।